दोस्तों, आप लोग अपने फ़ोन में mobile camera का उपयोग ज़रूर करते होंगे, वो फिर सेल्फी लेने के लिए अपने फ्रेंड्स के साथ या फिर कहीं पर हैं तो वहाँ पर फ़ोटो क्लिक करने के लिए। लेकिन दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको आपके कैमरे की तीन ऐसी हिडन सीक्रेट ट्रिक्स के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वीआईपी और बिल्कुल नई ट्रिक्स हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी कैमरे पर फ़ोटो क्लिक करते हैं, वीडियो शूट करते हैं और आपको इन ट्रिक्स के बारे में नहीं मालूम है तो एक बार इन ट्रिक्स को जानने के बाद फिर आपका camera चलाने का एक्सपीरियंस और भी कई गुना ज़्यादा बढ़ने वाला है और आप कहेंगे कि वाकई में ये ट्रिक्स इतनी अच्छी थी कि मुझे इन ट्रिक्स के बारे में बहुत पहले से पता होना चाहिए। और जो दोस्तों तीसरे नंबर पर हम आपको ट्रिक बताने जा रहे हैं कैमरे की, वो ट्रिक तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वीआईपी है और बहुत ही ज़्यादा आपके काम आ सकती है। तो इसलिए दोस्तों इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा और समझिएगा, क्योंकि ये तीनों ट्रिक जो मैं आपको बताऊँगा आपके कैमरे की, वो एक से बढ़कर एक हिडन सीक्रेट ट्रिक्स हैं जो आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम बिना आप तक टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले आप इस बटन को प्रेस करके वीडियो को कर दीजिए लाइक, और अगर पहली बार चैनल पर आए वीडियो देख रहे हैं तो इस लाल बटन को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही इस Bell icon को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट सेक्शन में चले जाना और कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है। आपको कमेंट बॉक्स में लिख देना नाइस camera trick, इस तरीके से आपको इतना लिख के सेट कर देना है। और उसके बाद दोस्तों आप लोग इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ व्हाट्सएप ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर जरूर कीजिए, जिससे ये इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस ट्रिक के बारे में पता चल सके और वो भी इस ट्रिक को यूज़ कर सकें। तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों जैसा कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था कि आज जो मैं आपको आपके camera की तीन नई ट्रिक्स के बारे में बताने जा रहा हूं, ये तीनों ट्रिक बहुत ही ज़्यादा वीआईपी हैं। ओके दोस्तों, और जो तीसरे नंबर पर ट्रिक मैं आपको बताऊंगा उस ट्रिक को तो आपको ज़रूर देखना है, क्योंकि वो ट्रिक आपके लिए बहुत ही ज़्यादा काम की हो सकती है अगर आप मोबाइल में कैमरे का यूज़ करते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं अपने camera की पहली ट्रिक की। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने अपना camera ओपन कर लिया है। अब दोस्तों अगर आप अपने फ्रेंड्स के साथ या कहीं पर जाते हैं घूमने के लिए, किसी ऐसी जगह पर घूमने के लिए जाते हैं और आप चाहते हैं कि आपकी वो फ़ोटो जो वहाँ पर जाएं और आप क्लिक करें, जाहिर सी बात है अगर आप कहीं पर जाते हैं तो हर कोई वहाँ पर फ़ोटो ज़रूर क्लिक करता है, सेल्फी लेता है अपने फ्रेंड्स के साथ या फिर जिसके साथ भी जाता है। तो फिर उस फ़ोटो को यादगार के तौर पर रखने के लिए अगर आप चाहते हैं कि उस फ़ोटो पर आपको जिस जगह पर उस फ़ोटो को क्लिक करें उस डेट का नाम, उस जगह का नाम, यानी कि सारी डिटेल उस फ़ोटो में आ जाए, तो जब कभी भी इन फ्यूचर आप उस फ़ोटो को देखेंगे तो आपको ये चीज़ भी पता चल जाएगी ये फ़ोटो किस जगह पर क्लिक की गई थी, कहाँ पर खींची गई थी।
तो दोस्तों इस ट्रिक को करने के लिए आप सभी के फ़ोन में एक, एक ऐसी सेटिंग दी गई है कैमरे में। आप किसी भी कंपनी का मोबाइल यूज़ कर रहे हो, आपका कोई भी मोबाइल हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये सेटिंग्स हर एक मोबाइल में आपको देखने को मिल जाएंगी। तो दोस्तों आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों इसके लिए आपको यहाँ पर सेटिंग पर चले जाना है और दोस्तों आप जब सेटिंग पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे चले आना है और नीचे यहाँ पर आपको एक सेटिंग ढूंढ लेनी है लोकेशन टैग के नाम से। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं, आपको ये सेटिंग अगर आपके फ़ोन में ऑफ है तो आपको इस सेटिंग को ऑन कर देना है। उसके बाद आप जब भी कहीं पर कोई फ़ोटो क्लिक करेंगे तो उस फ़ोटो पर उस जगह का नाम, आप चाहे जहां पर भी फ़ोटो क्लिक करें उस जगह का नाम, सारी डिटेल उस फ़ोटो पर आ जाएगी। तो जब कभी भी आप फ़ोटो को देखेंगे तो आपको तुरंत याद आ जाएगा कि ये फ़ोटो मैंने इस पर्टिकुलर प्लेस पर खींची थी। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रिक है अगर आप camera को यूज करते हैं। और दोस्तों अगर आपके घर में बच्चे हैं, वो कहीं पर फ़ोटो ले जाते हैं, आपसे झूठ बोलकर कहीं पर जाते हैं, वहाँ पर जाकर कोई फ़ोटो या सेल्फी लेते हैं, तो आप उस फ़ोटो के थ्रू भी पता लगा सकते हैं कि ये फ़ोटो कहाँ पर खींची गई है। तो दोस्तों इस ट्रिक को आप लोग अपने camera में ज़रूर यूज कीजिए। अब दोस्तों बात करते हैं अपने कैमरे की दूसरी ट्रिक की जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वीआईपी है। और दोस्तों इस ट्रिक के बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए, इससे आपका बहुत बड़ा फ़ायदा हो सकता है अगर आपको इस ट्रिक के बारे में पता है। अब दोस्तों मान लीजिए कि आप किसी शादी पार्टी में हैं, कहीं पर जाते हैं और आपको कोई वीडियो शूट करना है इस तरीके से, तो आप वीडियो शूट कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों होता क्या है कि जब आप वीडियो शूट करते हैं तो फिर आपके पास मेमोरी का इशू हो जाता है। अगर आप कोई लंबा सा वीडियो शूट करते हैं तो आपकी मेमोरी काफ़ी ज़्यादा भर जाती है। दोस्तों ऐसे में आपको ये टेंशन बनी रहती है कि हमारी मेमोरी वेस्ट हो जाएगी और फिर मैं कोई और मूवी या कोई और चीज़ें डाउनलोड नहीं कर पाऊँगा, और वो वीडियो भी आप डिलीट नहीं करना चाहते हैं, अपने फ़ोन में रखना चाहते हैं। तो ऐसे में दोस्तों हर मोबाइल के कैमरे में एक ऐसी सेटिंग दी गई है जिसके थ्रू आप कितना भी लंबा वीडियो शूट कर लेंगे आपकी मेमोरी बिल्कुल भी नहीं भरेगी। यानी कि आप यकीन मानिए कि आप 10-15 एमबी में कई घंटे की वीडियो शूट कर सकते हैं। अब दोस्तों आप कहेंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है? जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल हो सकता है और इसके लिए हर मोबाइल में ये सेटिंग दी गई है। तो दोस्तों इस ट्रिक को करने के लिए आपको यहाँ पर सेटिंग में चले जाना है कैमरे की एक बार फिर से। उसके बाद आपको यहाँ पर एक सेटिंग ढूंढ लेनी है, नीचे स्क्रॉल करके आना हाई इफिशियंसी वीडियो। तो दोस्तों इस सेटिंग को आपको हमेशा ऑन करके रखना है, या फिर जब भी आप वीडियो को शूट करना चाहें इस पर्पज़ से कि मुझे काफ़ी लंबी वीडियो शूट करनी है और हमारी मेमोरी भी न बिल्कुल भरे, तो यहाँ पर आपको इस सेटिंग को इस तरीके से ऑन कर लेना। उसके बाद आप कोई भी वीडियो शूट करेंगे आपकी मेमोरी बिल्कुल भी नहीं भरेगी। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, record videos in H E V C format to save space, you may not be able to play H V C video in other device और share देम ऑनलाइन। अब दोस्तों इससे फ़ायदा क्या होगा कि आप उस वीडियो को सिर्फ अपने मोबाइल पर ही देख सकते हैं, उसे ना तो कहीं शेयर कर सकते हैं और ना ही आप कहीं पर ऑनलाइन जाकर देख सकते हैं। लेकिन आप यादगार के तौर पर रखना चाहते हैं तो आप चाहे कितनी भी दो, तीन, चार, पाँच घंटे की वीडियो भी शूट कर सकते हैं और मात्र 10 20 25 एमबी ही आपकी लेगा और इतनी लंबी वीडियो शूट हो जाएगी। तो ऐसे में आपकी मेमोरी बिल्कुल भी नहीं भरने वाली है। तो दोस्तों ये ट्रिक भी काफ़ी ज़्यादा कमाल की है। अगर कोई आप लंबी वीडियो शूट करते हैं तो आप लोगों को इस ट्रिक के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये ट्रिक भी ज़रूर पसंद आई होगी और आप लोग इस ट्रिक को अपने कैमरे में ज़रूर यूज करेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं अपने कैमरे की तीसरी सेटिंग के बारे में, जिसके बारे में मैंने पहले ही बताया था कि ये सेटिंग आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वीआईपी है और आपको इस सेटिंग को बहुत ही ध्यान से देखना है क्योंकि ये सेटिंग आपके लिए बहुत ही ज़्यादा काम की हो सकती है। तो दोस्तों कैमरे की इस तीसरी सेटिंग को करने के लिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है और दोस्तों आप जब सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको नीचे चले आना है और आपको अबाउट फ़ोन में चले जाना है। अब दोस्तों आप जब अबाउट फ़ोन में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप जब सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा बिल्ड नंबर। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस तरह से 7 बार टाइप कर देना है और इतना करने के साथ ही आपका डेवलपर ऑप्शन जो है आपके फ़ोन में ऑन हो जाएगा। तो आपको सेटिंग में सबसे नीचे देख सकते हैं, यहाँ पर आपको डेवलपर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर यहाँ पर आपको नहीं मिलता है तो यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी सेटिंग में डेवलपर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली दोस्तों आपको क्या करना है कि इस डेवलपर ऑप्शन को यहाँ पर ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको एक सेटिंग ढूंढ लेनी है, नीचे चले आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर एक सेटिंग ढूंढ लेनी है क्विक सेटिंग डेवलपर टाइप्स। तो इस तरीके से इस सेटिंग को आपको ओपन कर लेना और यहाँ पर नीचे आपको एक सेटिंग मिल जाएगी सेंसर्स ऑफ। तो यहाँ पर आपको इस सेटिंग को ऑन कर देना है इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों आपको बैक चले आना है। अब दोस्तों आप जब बैक चले आएंगे तो यहाँ पर आपके नोटिफिकेशन में ये सेटिंग इस तरीके से आप देख सकते हैं आ जाएगी सेंसर्स ऑफ की। अब दोस्तों मान लीजिए कि आप इस सेटिंग को ऑन कर देते हैं, उसके बाद अगर आप अपने कैमरे को ओपन करेंगे तो ये आप देख सकते हैं आपका कैमरा ओपन ही नहीं होगा। ये आप देख सकते हैं, यानी कि आपके कैमरा के जो है सारे सेंसर्स जो हैं वो सारे ऑफ हो चुके हैं, वो काम ही नहीं कर रहे हैं। अब दोस्तों इस ट्रिक का फ़ायदा क्या है कि मान लीजिए आपका कोई कैमरा यूज करने के लिए फ़ोन मांग रहा है और आप उसे नहीं देना चाहते हैं या फिर आप उसे मना नहीं कर सकते हैं और आपको फ़ोन देना पड़ रहा है, ऐसे में आपको ये भी शक है कि कहीं वो हमारे कैमरा के साथ कोई ऐसी गलत चीज़ ना कैप्चर कर ले, कोई ऐसा गलत छेड़खानी ना करे या फिर फ़ोन वीडियो फ़ोटो शूट करते समय बहुत ज़्यादा मेमोरी हमारी ना वेस्ट हो जाए, तो आप इस ट्रिक को यहाँ से ऑन करके उसे दे देंगे तो वो कैमरा कभी भी नहीं ओपन होगा और आप उससे कह सकते हैं कि यार पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो गई, कैमरा चल ही नहीं रहा है। तो ऐसे में आप इस प्रॉब्लम से बच जाएंगे। तो दोस्तों ये तीसरी ट्रिक भी आपके कैमरा की काफ़ी वीआईपी है। सेंसर्स ऑफ करके आपका कैमरा हमेशा के लिए बंद कर सकते हैं और जब आपको चालू करना हो तो यहाँ से आप बंद करके यहाँ से फिर से आपका कैमरा जो है ओपन हो जाएगा और पहले के जैसा नॉर्मल वर्क करने लगेगा। तो दोस्तों ये कैमरा की तीन ट्रिक्स थी जो मैंने आप लोगों को बताई। उम्मीद करता हूँ कि तीनों ट्रिक्स आप लोगों को पसंद आई होगी। आप लोग इन ट्रिक्स का जरूर यूज कीजिए और कमेंट में बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। आगे भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.